जय हिंद विद्यार्थियों, आप लोग का हमारे चैनल में स्वागत है। तो विद्यार्थियों, कक्षा 12वीं लेखा शास्त्र सेट ए का फाइनली हंड्रेड परसेंट असली पेपर लेकर आ चुका हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो, आपका अस्सी अंक का पेपर होने वाला है, तीन घंटा समय होने वाला है। आपको हंड्रेड परसेंट असली पेपर लेकर आ चुका हूँ। इसका मैंने सोल्यूशन के साथ बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो एक एक अंक के छह क्वेश्चन है, तो छह नंबर यहाँ से मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, सही विकल्प चुनकर लिखना है। पहला है आपको साझेदारी का अनिवार्य अंग है, तो यहाँ पर आपका हानि का को बांटना, लाभों का बांटना, हानि तथा लाभ दोनों बांटना, संपत्ति का बांटना, तो ये आपको लाभों को बांटना जो कि ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर वसूली खाता बना बना बनाया जाता है, तो ये आपको सौ नंबर राइट आंसर हो जाएगा फर्मों के विघटन पर। इसका निम्नलिखित में से किसे मताधिकार प्राप्त है, तो यहाँ पर आपको समता अंशधारी को, जो कि ऑप्शन नंबर ब पर है, यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे चार नंबर देख सकते हो, चार नंबर निजी निजी कंपनी में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है, तो ये आपको दो सौ बीस, चालीस, सात, तो आपको दो सौ राइट आंसर हो जाएगा। पाँच नंबर पर ऋण पत्रों को कितने प्रकार के वर्गीकृत किया जा सकता है, दो, चार, पाँच, छः, इसका राइट आंसर पाँच हो जाएगा। इसके बाद पाँच नंबर है कंपनी के के चिट्ठे में चालू दायित्व संघर्ष संघर्ष में किसे शामिल किया जाता है, तो यहाँ पर आपको राइट आंसर अल्पकालीन ऋण, जो जो कि आपको लिखना होगा ऑप्शन नंबर द पर है, अल्पकालीन ऋण। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपके सामने है, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान आपको मैं बोल देता हूँ तो आपको लिखते जाना है। पहला नंबर आपके सामने है, ऋण पत्र खाली स्थान पत्र होते हैं, तो यह अनुपातिक संग या इसको आपको बिखर यहाँ पर दीर्घकालीन, जो कि आपको यहाँ पे दीर्घकालीन होते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख लो दो नंबर पे चालू संपत्ति को खाली स्थान पूंजी अनुपात भी कहा जाता है, तो कार्यशील पूंजी कहा जाता है, कार्यशील जो कि चालू मतलब कार्य में लगी रहती है, इसलिए चालू कार्यशील कहते हैं। तीन नंबर है साझेदारों व्यय में भारतीय साझेदारी अधिनियम खाली स्थान लागू होते हैं। तीन नंबर पे है, तो तीन नंबर पे आपको लिखना होगा। तीन नंबर पे आपको यहाँ पर उन्नीस सौ बत्तीस में इस बार साझेदारी का खाली स्थान जन्म हुआ, जो कि चार नंबर है, तो अनुबंध अनुबंध में हुआ। विश्लेषण का साधारण तात्पर्य खाली स्थान आंकड़े है, तो ये आपको सरल सरलीकृत हो जाएगा। तो प्रतिपादक का तात्पर्य खाली स्थान आंकड़े है, तो छह नंबर है, तो वाणिज्यिक हो जाएगा। बेद बेचे गए माल की माल की लागत खाली स्थान लागत होती है, तो बिक्री बिक्री हो जाएगा इसका। सही जोड़ी मिलाना है, यहाँ पर देख सकते हो सही जोड़ी आपको मैं मिला देता हूँ। तो पहले का राइट आंसर आपका नाम है अनुपालित अपघटन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे मैं दो नंबर हो जाएगा। निश्चित दर के इसका हो जाएगा आपको दो नंबर है, दो का आपको पूर्वी अंश ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आपको समता अधिकांश, तो इसका हो जाएगा कंपनी के स्वामी।
पूर्वाधिकार वंश, इसका हो जाएगा आपका, आपको जो पूंजीवासियों की प्राथमिकता, जो कि ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। इसके बाद आप पाँच है, पाँच का राइट आंसर आप ये हो जाएगा और नीचे का आपका ऊपर हो जाएगा। सही जोड़ी मिला दिया। एक वाक्य में उत्तर लिखना आपको एक शब्द या एक वाक्य में पहला नंबर देख सकते हो। फर्म द्वारा साझेदारों की पूंजी पर ब्याज कब दिया जा सकता है? तो पहला है तो पहला का राइट आंसर आपको लिख लेना है। तो पहला का राइट आंसर आपको बहुत अच्छे से लिखना है। फर्म को काम लाभ होने की दशा में, क्योंकि फर्म की जब लाभ की दशा होगी उस समय दिया जा सकता है। फर्म में कौन साझेदार हो सकते हैं? तो आपको दो नंबर है, केवल व्यक्ति राइट आंसर हो जाएगा। त्याग अनुपात की गणना क्यों आवश्यक है? तो नया साझेदार पुराने साझेदारों को उनके त्याग अनुपात में पुराने साझेदारों के बीच हस्ताक्षरित खाते के रूप में भुगतान करके क्षतिपूर्ण करता है, इसलिए। चार नंबर देख सकते हो, नए नए और पुराने अनुपात का अंतर क्या होता है? तो आपको चार नंबर है तो त्याग अनुपात होता है। स्ववसूली खाता नए चिट्ठे में कौन सा कोष नहीं दर्शाया जा सकता है? तो आपको सामान्य संचय। इसका यहाँ पर छह नंबर वसूली खाता कब बनाया जाता है? तो जब फर्म का विघटन हो जाता है उस समय। वसूली खाता किस प्रक्रिया का खाता है? तो नाम मात्र का खाता है। इसके बाद आप सत्य सत्य देख लेना है। पहला नंबर अग्रिम अंश पूंजी का एक भाग है, तो ये आपको सत्य सत्य है, तो पहले का आपका हो जाएगा असत्य। दो नंबर है समता अंशों के पर लाभांशों की दर निश्चित होती है, दो नंबर है तो असत्य। ऋण ऋण पत्र धारी कंपनी के सदस्य नहीं होते हैं, सत्य। ऋण पत्र स्वामी पूंजी का एक हिस्सा है, असत्य। आदर्श तरल अनुपात इक्कीस एक होता है, तो ये आपको सत्य। क्रियाशीलता अनुपात को आवर्त अनुपात भी कहा जाता है, सत्य। लाभ की गारंटी क्या से है? छह नंबर क्वेश्चन है। सात नंबर एक साझेदारों के विनिमय होने के दो कारण लिखना है। वार्षिक से क्या से है, फर्म के अनिवार्य विघटन से क्या से है, और पाँच शर्त सीमा नियम लिखना होगा। निजी कंपनी को परिभाषित कीजिए, ऋण पत्र को परिभाषित कीजिए। इसके बाद किन्हीं चार चालू दायित्व के नाम लिखिए और चालू अनुपात एवं तरल अनुपात में अंतर स्पष्ट कीजिए। क्रियाशील अनुपात से क्या से है और लेखांकन अनुपात से क्या से है। इसके बाद हमें वित्तीय विवरण की तीन उपयोगिता बताना होगा। स्वामित्व के आधार पर ऋण पत्रों के प्रकारों को समझाना होगा। सुरक्षित एवं अनुसुरक्षित ऋण पत्र से आप क्या समझते हैं और वित्तीय विवरण के विश्लेषण की क्रियाएं बताना होगा। इसके बाद रोकड़ वही खाता ही देख लेना, बीस इक्कीस सभी को देख लीजिए विद्यार्थी, तो मैंने आपको बोल दिया। और चलिए इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। फाइनली यहाँ पर देख सकते हो लेखा शास्त्र का पहले का राइट आंसर, पहले का ब नंबर, दूसरे का स नंबर, तीसरे का ब नंबर, चौथे का नंबर, पांचवें का स नंबर, छठवें का द नंबर, इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो दीर्घकालीन पहले का, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का, पांचवें का, छठवें का। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो पहले का, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का ये सही जोड़ी रहा। जल्दी जल्दी देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको जाना है, ये रहा आपको चार का, चार का एक वाक्य वाला, इसके बाद आपका रहा ये सत्य सत्य, पहले का आपका सत असत सत सत असत सत सत। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा, मैंने पूरा ए टू जेड बता दिया। अब रहा बाकी प्रश्न उत्तर तो अगले वीडियो में आएगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।